उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को धमकी दिया गया कि वो 10 दिन के अंदर अगर इस्तीफा नहीं देते हैं तो एनसीपी नेता बाबा सिद्दीकी की तरह उनकी जान ले ली जाएगी। धमकी भरे मैसेज में यही कहा गया था योगी आदित्यनाथ के बारे में। अब जो है बड़ी खबर एक और आई है, मुंबई पुलिस ने धमकी देने वाले को गिरफ्तार कर लिया है। जी हाँ, और आप चौंक जाएंगे ये जानकर, शायद आप भी हैरान हो जाएं। धमकी देने वाला कोई पुरुष नहीं बल्कि महिला है। CM को इस्तीफा देने की बात कहने वाली वो महिला है जिसने धमकी भरे लहजे में मैसेज करके समझा दिया है ताकि योगी जी CM पद से इस्तीफा दे दे। एक महिला ने धमकी भेजी और धमकी भरा मैसेज पुलिस को दिया, जिसे पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। जी हाँ, आखिरकार वो महिला पुलिस के पास पहुंच गई है। पुलिस ने पता लगा लिया है कि इस महिला ने इस तरह की धमकी दी थी। मुंबई ट्रैफिक कंट्रोल सेल को शनिवार शाम को अज्ञात नंबर से मैसेज मिला था और धमकी भरा संदेश जिसने भेजा इसके बारे में पता लगाई गई तो वो एक महिला निकलकर सामने आई है और इससे लोग काफी हैरान भी है। आरोपी ने, यानी कि जिस महिला को आरोपी बताया गया है इस मामले में, उन्होंने कहा अगर मेरी बात नहीं मानी तो CM को बाबा सिद्दीकी की तरह खत्म किया जाएगा। एनसीपी यानी कि अजीत गुट नेता बाबा सिद्दीकी की कुछ दिन पहले जिस तरह से साजिश के तहत निधन की जानकारी मिली, इसके बाद दशहरे के दिन बाबा सिद्दीकी को बेटे जान के कार्यालय के बाहर ही खत्म किया गया था। ये सच्चाई सामने आई कि gangster lawrence bishnoi ने सोशल मीडिया पर पोस्ट कर इस पूरी घटना की जिम्मेदारी ली। अब जानकारी में यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की सुरक्षा टीम को बता दिया गया है कि किस तरह की धमकियां और किस लहजे से धमकियां दी जा रही है, जिसके बाद सुरक्षा तो कड़ी की गई ही है। इसके साथ साथ lawrence bishnoi गैंग जो कि बाबा के निधन की जिम्मेदारी ले चुका है, उससे भी संपर्क करने की कोशिश की जाएगी। next9news room से रिपोर्ट।